कांग्रेस में कई नेताओं का मोह उचट रहा है, राजनीति नहीं करेंगे, चुनाव नहीं लड़ेंगे। एक नाम हेमाराम चौधरी का आया और दूसरा नाम आया Lalchand Kataria का। जी हाँ, कृषि मंत्री रहते हुए उन्होंने कई झंडे गाड़े और अब चुनाव नहीं लड़ना चाहते हैं। मोह कैसे भंग हुआ? उम्र हेमाराम चौधरी जितनी नहीं है, लेकिन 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 सवाल उपजता है कि ऐसा हुआ क्यों है? जवाब दैनिक भास्कर की एक खबर देती है और उस खबर में बताया गया है कि Lalchand Kataria ने फर्जी दस्तावेजों के माध्यम से चुनाव लड़ा। उन्होंने यह आरोप लगाए हैं उस खबर में और उसके बाद चुनाव आयोग को शिकायत भी हुई है कि फर्जी दस्तावेज से वो चुनाव लड़ते रहे। 2003 में उन्होंने यह कहा अपने शपथ पत्र में कि वो बारहवीं पास हैं उत्तर प्रदेश के एक बोर्ड से। उत्तर प्रदेश से आने वाली मार्कशीट अक्सर प्रश्नवाचक चिन्ह लगाती हैं, वो चाहे जिला प्रमुख पंचायत राज के चुनाव रहे हो, बड़े पैमाने में लोग, इतनी जागरूकता rajasthan के लोगों में कि यहां तमाम शिक्षा के अवसर होने के बावजूद लोग यूपी जाके पढ़ते थे और ये प्रभावशाली नेता यूपी जाके पढ़ते थे। बड़ा सवाल है, जनता को समझना चाहिए कि किस तरह से rajasthan जो कि पेपर लीक और फर्जी मार्कशीट और फर्जी चयन का आधार बना, वहां पे गहलोत सरकार के मंत्री पे बड़े आरोप लगते हैं कि वो फर्जी मार्कशीट देके चुनाव लड़े। दैनिक भास्कर ने इस खबर की पड़ताल की है। 2003 में जो बंदा ये कह रहा है कि बारहवीं पास था, वही अपने इलेक्ट्रॉल शपथ पत्र में, चुनाव शपथ पत्र में जो एफिडेविट देते हैं, उसमें 2008 में यानी पांच साल बाद उन्हें याद आता है कि वो तो दसवीं पास है। दैनिक भास्कर की टीम वहां पहुंची और उन्होंने पड़ताल की तो पाया कि मार्कशीट फर्जी है। वहां के प्रिंसिपल का कहना है कि दस्तावेज खंगाले तो सामने आया कि ऐसा कोई व्यक्ति नहीं पढ़ा। अब चुनाव आयोग को शिकायत हुई है, कांग्रेस को भी शिकायतें की गई है। इससे पहले सुगबुगाहट माहौल कटारिया तक पहुंचा होगा और कटारिया जो कि कट जाए टिकट, उससे पहले ही उन्होंने अपना नाम बैकफुट पे आ गए हैं। ऐसी अटकलें भी थी कि कटारिया बीजेपी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन इन आरोपों के साथ क्या भारतीय जनता पार्टी Lalchand Kataria को अपने यहां पे शरण देगी? बड़ा सवाल है। अगर देती है तो छींटे बीजेपी भी, भी उछलेंगे। वहीं उनके सामने अगर वो jhotwara से चुनाव लड़ते हैं, फिलहाल jhotwara से विधायक हैं, इससे पहले जयपुर ग्रामीण के सांसद भी रह चुके हैं, लेकिन अगर वो यहां से चुनाव लड़ते हैं तो क्या jhotwara की जनता उन्हें वोट करेगी? बड़ा सवाल है। हालांकि जाति यहाँ पे एक बड़ा फैक्टर है, जाति है कि जाति नहीं, अपन लगातार बात कर रहे हैं। उनके सामने हैं बीजेपी के राज्यवर्धन सिंह राठौड़। राज्यवर्धन सिंह खुद पार्टी की अंतर्कलह से जूझ रहे हैं। उनके सामने राजपाल सिंह शेखावत अभी तक उनके साथ आए नहीं हैं। बीजेपी से ही टिकट मांग रहे आशु सिंह सूरपुरा, जो कि बाद में कांग्रेस के खेमे में जाने की कोशिश की, लेकिन गोविंद सिंह डोटासरा की मनाही के बाद उन्हें टिकट नहीं मिल पाया। ये वही आशीष सिंह सूरपुरा है जिनके रिश्तेदार हैं धर्मेंद्र राठौड़, कांग्रेस के सिपह सालार, खुद को टिकट नहीं मिल पाया है। उनकी जो है वो मंशा थी। महेश जोशी और धर्मेंद्र राठौड़ और शांति धारीवाल तीनों को ही जिस तरह से कांग्रेस ने बाय बाय टाटा कर दिया है, उसी तरह से आशु सिंह सूरपुरा की कोशिश भी कामयाब नहीं हो पाई। अब बागी खड़े होंगे, ऐसी ताल उन्होंने ठोकी है। लेकिन सवाल यह है कि jhotwara सीट पर अगर Lalchand Kataria नहीं लड़ेंगे तो कौन, और अगर वो लड़ते हैं तो इस आरोप के साथ, चूंकि jhotwara में जयपुर शहर का एक बड़ा हिस्सा है, क्या पढ़े लिखे और ऐसे लोग जो जाति व्यवस्था को नहीं मानते वो फर्जी मार्कशीट, फर्जी डिग्री, फर्जी पेपर लीक, फर्जी नौकरियां, इस आरोपों से जूझ रही सरकार वाली पार्टी के सिंबल पर वोट करेंगे? देखने वाली बात होगी। और इस बातों को देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें thinq 360 को।